ओह, मुझे बहुत भूख लगी है। मैं सोचती हूँ काश कुछ खाने के लिए मिल जाए। ओह, ये क्या आ गया मेरे हाथों में? लगता है ये कलरफुल stuffed idli है। मैं जरूर एक ट्राई करना चाहूंगी। हम्म, ये तो बहुत स्वादिष्ट और लज्जतदार है। मैं सोच रही हूँ ये बनाऊं कैसे। सबसे पहले मैं दुकान जाकर ये इडली बैटर लेकर आई हूँ। अगर आप चाहें तो प्लीज comment करें और मेरे पास एक बहुत अच्छी रेसिपी है जिससे आप सॉफ्ट और हेल्दी इडली बना सकते हैं। इसके बाद हम हमारे पोटैटो स्टफिंग पे फोकस करेंगे। दोस्तों, आज हम तीन प्रकार के पोटैटो स्टफिंग बनाने वाले हैं, रेड, ग्रीन एंड ऑरेंज। ये दिखने में तो सुंदर है ही, बट टेस्ट में भी बहुत प्रिय है। तो शुरुआत करने के लिए हम थोड़ा सा तेल एक गरम पैन में लेंगे। इसके पश्चात आप उसमें थोड़ी राई डालें। हम इसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे। हम लाल कलर की कटी हुई बारीक मिर्ची उसमें डालेंगे। इसके बाद हम थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज इसमें डालेंगे। ध्यान रखें कि ये जल ना जाए, इसलिए आप इसे बीच-बीच में स्टर करते रहिए। इसके पश्चात आप थोड़ी सी हल्दी इसमें डालेंगे। इसे अच्छे से मिला लें। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा श्रेडेड कैरेट डालेंगे। हम्म, इसका सुगंध तो अभी से बड़ा खूब आ रहा है। इसके बाद हम हमारा उबला हुआ आलू इसमें डालेंगे एंड एक तिहाई हिस्सा ही डालेंगे क्योंकि हमें बाकी का यूज करना है रेड और ग्रीन स्टफिंग बनाने के लिए। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। ये आलू उबलते वक्त ही हम मैश कर लेंगे ताकि हमारे इडली में जो स्टफिंग है वो स्मूथ हो। एक बार ये अच्छी तरह से कुक हो जाए, इसके बाद हम इसे एक अलग बोल में निकालकर साइड में रखेंगे। हमारी दूसरी स्टफिंग के लिए भी हम वही चीज फिर से करेंगे। एक गरम पैन में थोड़ा सा तेल ले लें। इसके पश्चात हम थोड़ी सी राई उस गरम तेल में डालेंगे। बाद में हम इसमें बारीक कटी हुई मिर्ची डालेंगे। नेक्स्ट हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। जब आपका प्याज हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाए, उसमें आप थोड़ा सा रेड चिली पाउडर डाल दीजिए। इसके पश्चात आप इसमें नमक डालें स्वाद अनुसार। पश्चात आप इसमें बारीक किसा हुआ बीटरूट डालेंगे। आपको ये बीटरूट पूरी तरह से कुक करने की आवश्यकता नहीं है। ये हाफ कुक होते ही आप इसमें आपका आलू डाल देंगे तो आपका लाल रंग बरकरार रहेगा। इसके बाद हम इसमें अपना वन थर्ड बचा हुआ आलू डालेंगे।
ये कलर ऑलरेडी इतना सुंदर लग रहा है, ये हमारी idli में तो बहुत ही प्यारा लगेगा। ये एक बार अच्छी तरह से मिक्स और कुक हो जाए तो हम इसे साइड पर निकाल कर रख देंगे और हमारे तीसरे स्टफिंग पे काम करना शुरू करेंगे। अब हमारे तीसरे और ग्रीन कलर के स्टफिंग पे हम काम करना शुरू करेंगे। सबसे पहले थोड़ा सा तेल ले लें एक गरम पैन में। शुरुआत करने के लिए हम थोड़ी सी राई इस गरम तेल में डालेंगे। अब हम इसमें बारीक कटी हुई मिर्ची डालेंगे। उसके बाद हम थोड़ा सा लहसुन डालेंगे बारीक कटा हुआ, और उसके पश्चात हम डालेंगे फाइनली चॉप्ड अनियन, बारीक कटा हुआ प्याज। अब हम डालेंगे इसमें नमक स्वाद अनुसार। हमारे तीसरे स्टफिंग में हरा कलर उभर के आने के लिए हम उसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा प्याज, हम उसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ पालक और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। आप इसमें पालक और धनिया की पेस्ट बनाकर भी डाल सकते हैं। हमारा बचा हुआ आलू अब हम इसमें डालेंगे। अब हम ये तीसरी स्टफिंग को निकाल के एक बोल में साइड में रख देंगे। छोटी मात्रा में स्टफिंग लेकर आप उसे रोल बना के उसके छोटे छोटे पतले कॉइन्स बना के साइड में रख दीजिए। तो हमारी stuffed idli बनाने के लिए आप पहले थोड़ा सा idli बैटर लेंगे, उसके बाद आप उसमें आपका कॉइन डाल देंगे और फिर हम उस पर और थोड़ा बैटर डाल के उसे कवर कर देंगे। सारी idli इसी प्रकार से तैयार करके अपने idli पात्र में बारह मिनट के लिए उसे कुक होने दें। अपने idli पात्र से निकालने के बाद ये idli तो काफी सुंदर लग रही है। आप ये idli coconut chutney, groundnut chutney या फिर टोमेटो चटनी के साथ खा सकते हैं। और अगर आप सोच रहे हैं कि ये कैसे बनाएं तो इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। अगर आप चाहें तो comment करें और खास आपके लिए मैं ये जरूर हिंदी में वीडियो बनाऊंगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो कृपया लाइक, शेयर और Subscribe करें। देखने के लिए धन्यवाद।